तो आज़ादी के बाद हम देखते हैं कि जो प्रयास किए गए या सुधार के लिए जो नियम और नीतियाँ बनाई गई, उसके फलस्वरूप भारतीय कृषि में कुछ उपलब्धियाँ प्राप्त की गई हैं, वो कौन-कौन सी हैं? तो खाद्यान्न उत्पादन में वृद्धि की गई है, मतलब जो नीतियाँ बनाई गई हैं या हम ये कहें कि जो प्रयास किए गए हैं उसके माध्यम से हमने अपने खाद्यान्नों के उत्पादन में वृद्धि की है। हम आत्मनिर्भर बन गए हैं। पहले हमें अपने खाद्यान्नों को अपनी ज़रूरत के हिसाब से आयात करना पड़ता था, लेकिन वर्तमान में हम अपने खाद्यान्न उत्पादन में आत्मनिर्भर हो गए हैं और आवश्यकता के अनुसार हम उसे दूसरे देशों को निर्यात भी करते हैं। फिर है हमारा कृषि भूमि के क्षेत्रफल में वृद्धि। लगातार हमारी जो पड़ती भूमि थी, बंजर भूमि थी, उन सभी का हमने आधुनिक तकनीक के इस्तेमाल से, प्रयोग से उन भूमियों को भी कृषि के योग्य जो है वो बना लिया है। तो कृषि भूमि के क्षेत्रफल में भी वृद्धि हुई है। इसके बाद हम देखेंगे कृषि में हम उन्नत किस्म के बीजों का प्रयोग करने लगे हैं। इसको हमने सीख लिया है इनका प्रयोग करना, और ये संभव हो सका है जो हमने बात की थी, बात की थी एच वाई पी या हाई यील्डिंग जो प्रोग्राम है ना हमारा, ये संभव हो सका है हरित क्रांति के माध्यम से। फिर हम देखते हैं जो रासायनिक उर्वरक हैं उनके उपयोग में वृद्धि की गई है। अधिक से अधिक उत्पादन प्राप्त करने के लिए फसलों को हम अलग-अलग युक्तियों से या उपाय से, जैसे कि शस्य संयोजन के माध्यम से या एक वर्ष के लिए परती भूमि छोड़ देने से भी हम उसके उत्पादन में जो है वो वृद्धि तो करते हैं, मतलब मृदा का जो उपजाऊपन है उसमें वृद्धि होती है, लेकिन चूँकि हमारा, हमारे देश की जनसंख्या ही इतनी अधिक है कि हम उसे अधिक समय तक पड़ती नहीं छोड़ सकते हैं, तो उसके उत्पादन को बढ़ाने के लिए हमें उसमें कुछ खादों का, उर्वरकों का प्रयोग करना भी आवश्यक हो जाता है, उनमें पोषक तत्वों को बढ़ाने के लिए। तो रासायनिक उर्वरकों के प्रयोग में भी लगातार वृद्धि दर्ज की गई है। और साथ ही साथ इसमें हम देखेंगे देश में जो सिंचित भूमि है उसके क्षेत्रफल में भी वृद्धि हुई है, और ये संभव हो पाया है जो पंचवर्षीय योजनाओं में जो बड़ी-बड़ी नदियां हैं उनमें जो बहुउद्देशीय योजना का निर्माण किया गया है उसके प्रभाव से ये संभव हो पाया है कि हमने अपने देश की जो सिंचित भूमि है उसके क्षेत्रफल में लगातार वृद्धि की है।
हम भारत में देखते हैं कि यहाँ स्थलाकृति से संबंधित या जलवायु की हम बात करें तो इन सभी में हमें बहुत अधिक भिन्नता जो है वो देखने को मिलती है। और जलवायु या स्थलाकृति या हम बात करें कि मृदा की, तो इस आधार पर हम देखते हैं कि यहाँ पर मुख्य रूप से तीन ऋतुओं की फसल जो है वो ली जाती है। पहला है खरीफ या खरीफ मौसम की जो फसल है। खरीफ की जो फसलें होती हैं वो जून में, जून जुलाई में बोई जाती हैं और सितंबर अक्टूबर में काट ली जाती हैं। यदि हम उत्तर भारत और दक्षिण भारत के राज्यों की बात करें कि इस खरीफ ऋतु की फसल में या खरीफ मौसम की फसल में कौन-कौन सी आती हैं फसलें, तो देखते हैं उत्तर भारत में प्रमुख रूप से खरीफ के मौसम में चावल है, कपास, मक्का, बाजरा और दालों में अरहर को मुख्य रूप से बोया जाता है। और जब हम दक्षिण भारत की बात करें तो इसमें खरीफ ऋतु की जो फसलें होती हैं उसमें प्रमुख है चावल, मक्का, रागी, ज्वार और मूंगफली। ये हो गई खरीफ फसलें। दूसरा हम बात कर लेते हैं रबी फसलें। तो जो रबी फसलें होती हैं वो आपके अक्टूबर नवंबर में बोई जाती हैं और मार्च अप्रैल के बीच में इन्हें, इन फसलों को काट लिया जाता है। तो इसमें हम देखते हैं उत्तर भारत में प्रमुख रूप से गेहूं की फसल ली जाती है। दलहन फसलों में बात करेंगे तो चना, तुरई और तिलहन फसलों में मुख्य रूप से सरसों और मोटे अनाजों की जब हम बात करते हैं तो जौ और मक्का को मुख्य रूप से बोया जाता है। दक्षिण भारत में हम देखते हैं चावल है, मक्का है, रागी और मूंगफली, ये फसलें प्रमुख रूप से ली जाती हैं। इसके बाद जायद, जायद फसलें जो हैं वो खरीफ और रबी की जो फसल होती है इसके बीच के समय में बोई जाती हैं और काट ली जाती हैं। इसमें प्रमुख रूप से जो वनस्पतियां हैं या हम जो सब्जियों की बात करेंगे, जैसे तरबूज हो गया, खरबूज है, ककड़ी है, खीरा है, ये जो फसलें हैं वो प्रमुख रूप से जायद फसलों के अंतर्गत ली जाती हैं। इसमें जैसा हमने बात किया कि ये अप्रैल, मार्च अप्रैल के बीच में बोई जाती हैं और ये फसलें जून या मई जून के बीच में ही काट ली जाती हैं। इसमें उत्तर भारत में प्रमुखता से बोई जाती हैं वनस्पतियां, सब्जी और जो फल हैं, और इसके साथ ही साथ चारा फसलें भी जो हैं वो इस मौसम में ली जाती हैं। वहीं दक्षिण भारत की हम बात करेंगे तो सब्जियों के साथ साथ यहाँ पर चावल की भी एक फसल जो है वो ली जाती है और इसके साथ ही चारा फसल भी उत्पादित किया जाता है।
बच्चों, ये जो हमने तीन ऋतुओं की फ़सलों की बात की, चाहे खरीफ, रबी और जायद फ़सलें, इनमें अगर हम बात करें चावल है, गेहूँ, मूंगफली देखा हमने, अरहर है, हम जौ की बात कर रहे हैं, तो इसमें तीनों ही आ, अगर हम फसलों का वर्गीकरण कर दें तो प्रमुख रूप से खाद्यान्न फसलें होती हैं, दूसरी वाणिज्यिक फसलें होती हैं और तीसरी जो है वो रेशेदार फसल होती हैं। ये किसी भी प्रकार की फसल हो, ये अलग-अलग क्षेत्र में जो इनके अनुकूल जलवायु होती है उसके अनुसार इन्हें इस मौसम में लिया जाता है। रेशेदार फसल जैसे हम कपास की बात कर लें, आपको पता ही होगा कपास से हम सूत या धागा प्राप्त करते हैं और सूती वस्त्र का उससे निर्माण होता है। जूट, जूट भी जो है वो प्रमुख रेशेदार फसल है। इससे आपको पता है, आपने देखे होंगे दरियां बनाई जाती हैं, जूट के बैग बनाए जाते हैं। ऐसे बहुत से सामान जो हैं जूट के या जूट से बनने वाले सामान जो आपने प्रयोग किए होंगे, तो ये रेशेदार फसल के अंतर्गत आ गया। जब हम खाद्यान्न फसल की बात करते हैं तो खाद्यान्न में आपका गेहूं है, चावल है, मक्का, ज्वार, बाजरा, ये प्रमुख खाद्यान्न फसलें हैं। दलहन फसलों में हम देखेंगे, दलहन फसलों की बात करते हैं तो प्रमुख रूप से अरहर है, तुअर है, ये जो है, जो जितनी भी दालें हैं वो सभी दलहन फसलों के अंतर्गत आती हैं। और जब हम तिलहन फसलें या तिलहन फसल की बात करते हैं तो ऐसी सारी फसलें जिनसे हम तेल प्राप्त करते हैं, जैसे सूर्यमुखी हो गया, सरसों हो गया, मूंगफली की हम बात कर रहे हैं, तो ये सभी फसलें तिलहन फसलों के अंतर्गत आती हैं। और खाद्यान्न फसलें प्रमुख रूप से आ, हमारे उपयोग के लिए, जीवन निर्वाह के लिए या जीवन यापन के लिए आ, उगाई जाती हैं। और जब हम वाणिज्यिक फसलों की बात करेंगे तो वाणिज्यिक फसलों के अंतर्गत जो प्रमुख रूप से रेशेदार और तिलहन और दलहन फसलों को वाणिज्यिक फसल के अंतर्गत लिया जाता है। जैसे हम गन्ने की भी बात करें तो गन्ना भी एक प्रमुख वाणिज्यिक फसल है। आइए अब हम इन सभी फसलों पर एक-एक करके चर्चा करते हैं, जिसमें पहले हम बात करते हैं चावल पर। तो पहला हम देखते हैं धान या चावल। धान से हम चावल प्राप्त करते हैं, आप सभी को पता है। तो चावल जो है या हम धान की बात करें तो ये भारत की एक प्रमुख खाद्यान्न फसल है। और देश की जो कुल कृषि भूमि हम देखें तो इसमें पूरा जो 30% है कुल कृषि भूमि का, वो इस पर चावल की जो है वो कृषि की जाती है।
वर्ष 2001-2 में हम देखते हैं लगभग 446 लाख हेक्टेयर जो है 446 लाख हेक्टेयर वो आपकी चावल की खेती के अंतर्गत आती थी और इसका उत्पादन तब आपका 931 लाख टन था। हम भारत में देखेंगे तो चावल की प्रमुख रूप से तीन फसलें ली जाती हैं। पहला है आपका शीतकालीन। शीतकालीन फसल जो है हाँ वो जुलाई से लेकर दिसंबर के बीच ये फसल ली जाती है और इसे हाँ हम छत्तीसगढ़ में अगहनी या सामान्य रूप से अमन के नाम से जानते हैं, शीतकालीन फसल जो है चावल की उसे। फिर दूसरी ग्रीष्मकालीन फसल ली जाती है चावल की, जो दिसंबर से लेकर अप्रैल तक ये फसल प्राप्त कर ली जाती है और इसे बोरो के नाम से जाना जाता है। फिर शरदकालीन फसल की जब बात करते हैं तो ये जून से अक्टूबर तक ये फसल प्राप्त की जाती है और चावल की ये जो फसल ली जाती है शरदकालीन, इसे ओस के नाम से जाना जाता है। तो हमने अभी देखा चावल की प्रमुख रूप से तीन फसलें अमन, ओस और बोरो जो है भारत में प्राप्त की जाती हैं और ये नाम जो है वो अधिकतर आपके पश्चिम बंगाल और तमिलनाडु में बहुत ज़्यादा या हम ये कहें सर्वाधिक रूप से प्रचलित है। तो चावल की जब हम बात करते हैं तो हमारे भारत में लगभग तीन हज़ार से भी अधिक किस्में जो हैं वो चावल की उगाई जाती हैं। और विश्व के जब हम उत्पादन की बात करें तो विश्व का लगभग 21.2 परसेंट प्रोडक्शन करके, उत्पादन करके भारत जो है चीन के बाद दूसरे स्थान पर है पूरे विश्व में। अब ये तो हो गई उत्पादन की बात। अब हम देखते हैं कि चावल चूँकि एक उष्णकटिबंधीय पौधा है और हम सभी को पता है कि इसके लिए बहुत अधिक तापमान और बहुत अधिक आर्द्रता या वर्षा की आवश्यकता होती है। तो इसकी जो भौगोलिक दशाएं हैं जिस पर ये उत्पादित की जाती हैं उस पर बात कर लेते हैं। जलवायु की बात करें तो अभी हमने कहा कि ये उष्णकटिबंधीय जलवायु है, इसलिए आ, इसके उत्पादन के लिए जिस भी स्थान पर उष्ण और आर्द्र जलवायु होती है वो सर्वाधिक उपयुक्त होती है। जलवायु के तत्वों की जब हम बात करते हैं तो देखते हैं तापमान। तापमान जो है, चूंकि हमने अभी कहा कि ये उष्णकटिबंधीय पौधा है तो इसे बहुत अधिक तापमान की आवश्यकता होती है। चावल को बोते समय लगभग 20 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान होना चाहिए और इसके जब फसल पककर तैयार होती है तो फसल के पकते समय इसका तापमान 27 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए।
हम राउंड फिगर में यदि बात करें तो लगभग 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान की आवश्यकता होती है चावल के उत्पादन के लिए। और आ, साथ ही जब आ, इसकी फसल पकती है तो पकते समय आ, आसमान या बादल जो है वो एकदम साफ होना चाहिए और चमकीली धूप की आवश्यकता इस फसल को होती है। वर्षा, हमने कहा कि आर्द्र और उष्णकटिबंधीय, जिस प्रकार उष्णकटिबंधीय होने के कारण अधिकतम तापमान चाहिए, वैसे ही आर्द्र होने के कारण इसके लिए वर्षा की बहुत अधिक आवश्यकता होती है। लगभग जिस खेत में ये फसल ली जाती है वहाँ पर 75 दिनों तक पानी जो है वो उस खेत में, उस स्थान में भरा होना चाहिए। इसे इस फसल को पानी की बहुत अधिक आवश्यकता होती है। लगभग 100 से 200 सेंटीमीटर जहाँ पर भी वार्षिक वर्षा होती है उन स्थानों पर चावल की कृषि की जाती है। या हम ये कहें कि 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्र इसके लिए सर्वाधिक अनुकूल होते हैं। और अगर इससे कम वर्षा होती है तो वहाँ पर सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है उत्पादन के लिए, और लगभग 75 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा होती है तो वहाँ पर चावल की खेती नहीं की जा सकती। हम मिट्टी की बात करते हैं तो मिट्टी में देखते हैं कि इसके लिए चिकनी दोमट मिट्टी, कछारी मिट्टी या जलोढ़ मिट्टी जो है उपजाऊ मिट्टी की आवश्यकता होती है। तो ये तीनों ही प्रकार की मिट्टी इसके उत्पादन के लिए एक आदर्श दशा जो है वो उत्पन्न करते हैं। इसके साथ ही हम डेल्टाई क्षेत्र, चूँकि हमने कहा जलोढ़ मिट्टी भी जो है वो इसके उत्पादन के लिए अनुकूल होती है, और इसीलिए हम देखेंगे कि आपका पश्चिम बंगाल जो है वो हमारे भारत में चावल के उत्पादन के लिए पहले स्थान पर है। फिर नेक्स्ट है आपका श्रम या लेबर की हम बात करते हैं। तो चावल की जब खेती की जाती है तो इसकी कृषि में श्रम की बहुत अधिक आवश्यकता होती है। जैसे बीज को बोने के लिए रोपाई विधि से जहाँ पर कृषि की जाती है तो उन पौधों को, चावल के छोटे-छोटे पौधों को अलग-अलग लगाने के लिए कटाई के समय, निंजाई के समय श्रम की यहाँ पर बहुत अधिक आवश्यकता होती है। तो जिन स्थानों पर बहुत अधिक श्रम उपलब्ध होता है वहाँ पर भी आ, या हम ये कहें कि जहाँ पर भौगोलिक दशाएं अनुकूल हैं और श्रम नहीं है तो वहाँ पर चावल की कृषि के लिए दूसरे स्थानों से जो श्रम को है मंगाना पड़ता है या आयात करना पड़ता है। अब किस ढंग से चावल की आ, चावल की जो कृषि की जाती है तो उसके उत्पादन के कौन-कौन से ढंग या तरीके हैं, इसकी हम बात करते हैं। तो चावल को हम निम्न प्रकार से बोते हैं।
जो ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे हैं वो इससे बहुत अच्छी तरह से परिचित होंगे। पहला जो एकदम परंपरागत तरीका होता है चावल की बुआई का, वो है आपका छिड़क कर। मतलब चावल या धान जो होता है उसके बीज की जब हम बात कर रहे हैं तो उसे बस ऐसे ही खेतों पे छिड़क दिया जाता है और बाद में वो उससे धान के पौधे उगाते हैं। तो ये एक परंपरागत तरीका है छिड़क कर। दूसरा है रोपा विधि। तो इसमें क्या किया जाता है, पहले क्यारियों में धान के जो छोटे-छोटे पौधे तैयार किए जाते हैं और लगभग चार से पाँच सप्ताह के जब छोटे पौधे धान के तैयार हो जाते हैं तो उन्हें खेतों में एक-एक पौधों को अलग-अलग थोड़ी-थोड़ी दूर पर उन्हें लगा दिया जाता है। लगभग छः से नौ सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर ये पौधे लगाए जाते हैं। तीसरी विधि है हल चलाकर। मतलब हमने अभी बात की थी ना खेतों को जुताई के लिए, तो खेतों को जब हल चलाकर जोता जाता है और हल उस जुताई के समय ही वहाँ पर धान के जो बीज हैं वो खेतों में छिड़काव कर दिए जाते हैं। तो ये अगली विधि है जिसके माध्यम से हम धान के बीजों की जो है वो बुआई करते हैं। तो ये प्रमुख रूप से भारत में तीन विधियों से धान की बुआई की जाती है। अब हमने जैसे बात की थी धान की किस्में, तो लगभग तीन हज़ार से भी अधिक किस्में आ, हमारे भारत में उपलब्ध हैं धान की। इसमें प्रमुख रूप से I R eight है, I R twenty है, I R ten है, बी आर फोर्टी थ्री है, हेमा है, राजेश्वरी, बासमती, दुबराज, ये आ, जो धान की किस्में हैं ये प्रमुख रूप से भारत में उगाई जाती हैं। अब पूरे भारत के कौन-कौन से क्षेत्र में धान का उत्पादन प्रमुखता से किया जाता है, इसकी जब हम बात करते हैं तो क्षेत्रों में देख लेते हैं। हमें पता है भारत जो है वो 21.2 परसेंट चावल का उत्पादन करके विश्व में, पूरे विश्व में चीन के बाद दूसरे स्थान पर है। तो भारत में ही आ, हम देखें कि कौन सा राज्य पहले स्थान पर, उसके बाद मतलब आ, सबसे अधिक चावल का उत्पादन कहाँ होता है, तो अभी हमने बात ही की थी पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में पूरे भारत में सर्वाधिक धान का उत्पादन या चावल का उत्पादन किया जाता है। चूँकि यहाँ पर डेल्टाई भूमि है, जलोढ़ मिट्टी यहाँ पर मिलती है और ये जो राज्य है वो उसका जो आ, मतलब इस राज्य की पूरी कुल कृषि भूमि है उसके 77 प्रतिशत भाग पर हाँ, चावल की खेती या धान की बुआई की जाती है। और थोड़ी देर पहले हमने बात भी की थी कि यहाँ पर जो प्रमुख तीन फसलें हैं चावल की वो ली जाती हैं, अमन, ओस और बोरो।
अब हम देखते हैं कि जो भारत का कुल उत्पादन होता है धान का, उसमें सिक्सटीन पॉइंट थ्री नाइन, सोलह दशमलव तीन नौ प्रतिशत जो है वो पश्चिम बंगाल से ही प्राप्त होता है। और पश्चिम बंगाल के जो प्रमुख जिले हैं जहाँ पर चावल का उत्पादन होता है, तो इसमें हम बात कर लेते हैं, कूच बिहार है, जलपाईगुड़ी है, बांकुड़ा है और वर्धमान के साथ-साथ दार्जिलिंग जिलों में प्रमुख रूप से यहाँ पर चावल उत्पादित किया जाता है। 2012-13 में हम देखेंगे कि यहाँ पर लगभग 150.24 लाख टन चावल का उत्पादन किया गया था। दूसरा स्थान उत्तर प्रदेश का है। पश्चिम बंगाल के बाद भारत में चावल उत्पादन में उत्तर प्रदेश जो है वो दूसरे स्थान पर है। उत्तर प्रदेश के प्रमुख उत्पादक जिले जहां सर्वाधिक रूप से चावल का उत्पादन होता है, तो इसमें प्रमुख हैं सहारनपुर, देवरिया, गोरखपुर, लखनऊ, रायबरेली और पीलीभीत। ये जो है वो प्रमुख उत्पादक जिले हैं। यहाँ पर 2001-2 में एक सौ चौबीस दशमलव पाँच नौ लाख टन चावल का उत्पादन हुआ था और भारत का जितना भी चावल उत्पादन है उसके कुल उत्पादन का लगभग तेरह दशमलव तीन आठ प्रतिशत जो है उत्तर प्रदेश में उत्पादित किया जाता है। वर्ष 2012-13 की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर 2001-2 से बढ़कर चावल का जो उत्पादन है वो एक सौ चवालीस दशमलव एक छः लाख टन हो गया। तीसरा स्थान है आंध्र प्रदेश का। यहाँ पर आंध्र प्रदेश में चावल की प्रमुख रूप से दो फसलें ली जाती हैं और यहाँ पर चावल का जो प्रति हेक्टेयर उत्पादन है वो 1980 किलोग्राम है। या प्रमुख क्षेत्र की हम बात करेंगे आंध्र प्रदेश की, तो गोदावरी नदी घाटी का जो क्षेत्र है यहाँ पर प्रमुख रूप से चावल का उत्पादन किया जाता है। जो समुद्र तटीय मैदानी भाग है यहाँ पर चूँकि जलवायु के साथ-साथ आर्द्र भूमि और मिट्टी, उपजाऊ मिट्टी की उपलब्धता के कारण गोदावरी नदी घाटी में प्रमुख रूप से चावल उत्पादित किया जाता है। 2012-13 में यहाँ पर एक सौ पंद्रह दशमलव चार शून्य लाख चावल का उत्पादन हुआ था और भारत के कुल उत्पादन का बारह दशमलव दो चार प्रतिशत चावल यहाँ पर उत्पादित किया जाता है। और इन सभी राज्यों के अतिरिक्त हम देखेंगे कि पंजाब, बिहार, उड़ीसा, असम की हम बात करें, तमिलनाडु और इसके साथ-साथ हमारे छत्तीसगढ़ में भी प्रमुख रूप से चावल का उत्पादन होता है। और छत्तीसगढ़ को हमें पता है कि धान का कटोरा कहा जाता है और छत्तीसगढ़ का जो पूरा मध्यवर्ती महानदी बेसिन है ये प्रमुख चावल उत्पादक क्षेत्र हैं, या हम ये कहें कि यहाँ के जितने भी जिले हैं यहाँ पर प्रमुख रूप से चावल का उत्पादन किया जाता है।
और छत्तीसगढ़ की प्रमुख फसल भी जो है वो चावल ही है। मध्य अधिकांश क्षेत्रों में हम देखेंगे कि चावल ही जो है यहाँ पर प्रमुख खाद्यान्न फसल के रूप में इसे बोया जाता है। बहुत कम ही क्षेत्रों में दलहन और तिलहन फसलें ली जाती हैं। यहाँ पर कुल भूमि के 60 प्रतिशत क्षेत्र पर सिर्फ चावल का उत्पादन किया जाता है। यहाँ पर प्रति हेक्टेयर उत्पादन जो है चावल का 2000 किलोग्राम है। और यहाँ पर चावल की खेती लगभग हमने बात की थी कि सभी जिलों में की जाती है, लेकिन प्रमुख रूप से इसका मध्यवर्ती महानदी बेसिन है, यहाँ पर प्रमुखता से चावल की कृषि की जाती है और बाकी क्षेत्रों में भी ली जाती है, लेकिन ये आ, उसका कम आ, उसकी कम मात्रा है। यदि हम उत्तर और दक्षिणी इसके क्षेत्र में चले जाएं, पठारी और पहाड़ी हिस्सों में, तो वहाँ पर मोटे अनाज का उत्पादन किया जाता है। अब 2012-13 में हम देखते हैं कि यहाँ पर चावल का जो उत्पादन है वो 66.09 लाख टन उत्पादन हुआ था चावल का। अधिकांश क्षेत्रों में छत्तीसगढ़ के चावल की एक ही फसल ली जाती है। बहुत कम ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर चावल की दो फसलें ली जाती हैं। भारत में चावल का उत्पादन तालिका से आपको स्पष्ट हो रहा होगा, उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर में चार सौ बयालीस दशमलव दो लाख टन है। उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में बढ़कर ये सात सौ बयालीस दशमलव नौ लाख टन हो गया। दो हज़ार सात आठ में हम देख रहे हैं इसमें लगातार वृद्धि मिल रही है, नौ सौ छियासठ दशमलव नौ लाख टन हो गया है। दो हज़ार दस ग्यारह में नौ सौ उनसठ दशमलव आठ लाख टन है। दो हज़ार बारह तेरह में एक हज़ार बावन दशमलव तीन लाख टन है। दो हज़ार तेरह चौदह में ये एक हज़ार छियासठ दशमलव पाँच लाख टन हो गया और दो हज़ार चौदह पंद्रह में हमें इसमें थोड़ी कमी देखने को मिलती है और ये एक हज़ार अड़तालीस लाख टन है।